ओम स्री गनीशाय नमदोस्तो एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वारे हैं 27 जून गुरुवार की रासी फल के बारे में कीह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सकें चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तो साथिसाथ उन्नती से संबंदित किसी सोब समाचार की आज आज आपको प्राप्ती होगी आद्यहत्मेक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ती का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका पैणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तो साति सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रतीबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दिंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिंचरिया वे आदतों का विशेश रुक से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्णे आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सबी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे किरिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तो साथी साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम है इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभवना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साथिसाथ आर्थिक मामलों में भी साथिनी बरतने की आपको आवश्यक्ता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युवावर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रकार का समझोता ना करें साथि साथ आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवशक हैं कैई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रबाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लि सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बजर्गों के स्वास्त का भी आपको ध्यान रखने की आवशक्ता हैं साथे साथ व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रबलता से बने हुए हैं भूमी या पाहन को लेकर भी कोई बड़ा कर्ज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिति को ध्यान में रख कर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है दोस्तों दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मदूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों वैपार के विस्तार संबंद ही नई संभावना प आज आपको पूरा सहयोग मिलेगा साति सात कार्य विस्तार की योजना भी कार्य रूप में प्रणित होगी परंतु उस योजना पर पुन्हें परिक्षन जरूर करें साति सात नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी बुद्धिमता और वि काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परंतु के इमामलों में आपका स्वाब इमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लचीरा बना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण वेवसाइ गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परंतु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा र भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यता पेट से समंदित समस्य उत्पन हो सकती है इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तो आज आप इसनान आदिश निरवत्र होने के बाद दो केले लें इसके बाद आप इन दो केलों पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर भगवान श्रीहरी विशनुजी का इसमना करते हुए किसी भी गाय को खिला दे और मनी मन अपनी मनों काम नहीं मागें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्रीहरी विश्णुजी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार रहें भगवान श्रीहरी विश्णुजी का सिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णुजी का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में ज पहने बाद